हे दोस्तों, welcome to the TechDesign Study. तो आज हम लोग देखने वाले हैं प्लास्टिक का जो एक स्पून होता है, ठीक है, तो उसके लिए आज हम लोग कंप्लीट मोल्ड को देखेंगे कि किस तरह से उसके मोल्ड को हम लोग बनाते हैं, ठीक है। तो अभी तक अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप शेयर कर सकते हो ताकि औरों के भी हेल्प हो सके, राइट। तो मैं आपको वेबसाइट खोल के बता देता हूँ पहले एक बार। तो ये हमारी वेबसाइट है जिसमें आपको जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज मिलेंगे। आप अगर Plastic Mold Design का कोर्स ज्वाइन कर सकते हो जिसके अंदर theory plus calculation plus design सभी आपको चीज़ें मिलेंगी। लाइव कोर्स अगर अटेंड करना है जो कि नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट तारीख से स्टार्ट है तो आप लाइव कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। लिमिटेड वैकेंसी है, टेन वैकेंसी है। और अगर आप फॉर एग्जांपल जॉब कर रहे हो और आपको टाइम नहीं मिलता है, ठीक है, तो आप रिकॉर्डिंग जो कोर्स है वो भी आप वन टाइम में ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पर भाई आप सिलेबस दे सक-, देख सकते हो, यहाँ पर सिलेबस यहाँ पर आपको मिल जाएगा पीडीएफ में, ठीक है। डेमो लेक्चर है उसको देखना है तो वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। भाई जो स्पून का जो कंपोनेंट है उसका अगर आपको मोल्ड का डिजाइन अगर खरीदना है, बाय करना है, तो भाई आप यहाँ पर थ्री डी कैड शॉप के नाम से एक आपको ऑप्शन दिख रहा है, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन आएगा। देखो यहाँ पर कंपोनेंट दिख रहे हैं आपको, स्पून का मोल्ड खरीदना है तो यहाँ से आप इसको बाय कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको कोई नया मोल्ड बनवाना है, ठीक है, तो जो कि हम लोग प्राइवेट प्रोजेक्ट के ऊपर भी काम करते हैं, नया मोल्ड बनवाना है तो यहाँ पर एक गेट अ कॉट करके नाम आएगा, ठीक है। तो इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप अपनी कोटेशन के लिए आप रिक्वेस्ट दे सकते हो। तो बेसिकली क्या है, जो भी आपको कंपोनेंट का डिजाइन करवाना है या फिर आपको कोई भी इंडस्ट्रियल वर्क करवाना है तो हम लोग यहाँ से इसको प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। चलिए तो हम लोग स्पून के मोल्ड को खोल लेते हैं, ठीक है। और ठीक है, देखो ये है हमारे पास एक स्पून, ये है कंपोनेंट, ठीक है। तो इस कंपोनेंट को जरा ध्यान से देखिए, बेसिकली क्या है, ये प्लास्टिक का कंपोनेंट है, ठीक है, ठीक है। तो इस कंपोनेंट का कुछ ना कुछ वॉल थिकनेस होगा, सभी को पता है, ठीक है। वॉल थिकनेस भाई है ना, इतने आपने वीडियो देखे होंगे मेरे अभी तक, तो इसमें आपको वॉल थिकनेस के बारे में पता चल गया होगा कि भाई वॉल थिकनेस क्या है। वॉल थिकनेस हमेशा किसी भी प्लास्टिक के कंपोनेंट में भाई क्या होना चाहिए, यूनिफॉर्म होना चाहिए, ठीक है। देखो यहाँ पर इसकी वॉल थिकनेस क्या है, यूनिफॉर्म वॉल थिकनेस है। तो ये हमारा क्या है भाई, एक प्लास्टिक का कंपोनेंट है। तो इसके लिए हम लोग आज मोल्ड देखने वाले हैं। तो भाई इंडस्ट्री में बहुत चलता है, आप बोल सकते हो कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इसकी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो ऑफकोर्स इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, राइट। चलिए, तो ये वो स्पून का मोल्ड है। तो हमारे पास ये क्या है, एक कंपोनेंट है। तो इस कंपोनेंट को पहले हम लोग क्या करेंगे भाई, श्रिंकेज देंगे, ठीक है। चलो श्रिंकेज दे देते हैं। यहाँ से मैंने इसको करा मेक करंट फीचर, मैंने इसके अंदर श्रिंकेज दे दिया। देखिए भाई कितना परसेंटेज श्रिंकेज दिया है, depending upon the material, depending upon the plastic material. Plastic material क्या था, इसका प्लास्टिक मटेरियल जो है वो है पीपी, पॉलीप्रोपिलीन। अगर पॉलीप्रोपिलीन है तो दो परसेंट तक का श्रिंकेज दे सकते हैं। फिटमेंट का कंपोनेंट नहीं है भाई तो हम लोग इसमें कम और ज़्यादा दे सकते हैं, क्योंकि इसमें छोटा सा अगर कोई वॉल्यूम अगर कम होता है, ज़्यादा होता है, तो उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, राइट।
चलिए और उसके बाद देखते हैं, यहाँ पर मैं इसको पोजीशन दे देता हूँ, ये इसको मैंने इसके यहाँ पर इसकी पोजीशन दे दी, ठीक है। उसके बाद इसको मुझे सर्कुलर बनाना है क्योंकि इसके अंदर हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं रिंग गेट का, ठीक है। तो इसको मैंने पोजीशन देना है, देखो यहाँ से मैंने इसको कर दिया पैटर्न, ठीक है। पैटर्न देने के बाद देखो ये, तो बेसिकली जब आप पैटर्न करोगे ना, तो पैटर्न करने के बाद आपके पास एक बनेगा एक प्रोजेक्टेड एरिया। तो जब आपको ये पूरी स्पून दिख रही है, आपको ये पूरे के पूरे कंपोनेंट दिख रहे हैं, तो इसका एक प्रोजेक्टेड एरिया बनेगा। Depending upon that projected area आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा कितने टन की मशीन भाई यहाँ पर लगने वाली है, है ना। जितने टन की मशीन लगेगी उस मशीन का हमको डाटा चाहिए, उस मशीन का in the sense injection moulding machine का हमको क्या चाहिए, डाटा चाहिए, राइट। तो यहाँ पर देख लेते हैं भाई, जो भी हमारे पास जब टनेज मशीन आई होगी उसके हिसाब से हम लोगों को इसको करना पड़ेगा। चलो भाई इसकी निकालना पड़ेगी हमको parting line, parting surface, right. तो पार्टिंग सरफेस के लिए मैं थ्रू कर्व का इस्तेमाल करूंगा, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, थ्रू कर्व का इस्तेमाल करते हैं और इसको कर देते हैं पैटर्न, पैटर्न। तो हमारे पास क्या है, एक पोर्शन निकल जाएगा देखो यहाँ पर। उसके बाद एक स्केच कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद बाउंडेड प्लेन से इसको पूरा क्लोज कर देंगे, देखो क्लोज कर दिया इसको बाउंडेड प्लेन से, ठीक है। तो इसमें कोर या फिर कैविटी हम लोग पहले से निकाल लेते हैं, तो कोर और कैविटी निकाल लेते हैं भाई। ये हो गया इसका कोर फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। इसको एक्सट्रूड कर दिया मैंने, लेकिन अभी सरफेस में है, इसको मुझे बाद में सीव करना पड़ेगा, है ना। बाउंडेड प्लेन करके क्लोज कर देते हैं इसको बॉडी को, और यहाँ से इसको कर देते हैं सीव, ठीक है भाई। ये हो गया सीव। कंपोनेंट हमारे पास एक ही है, लेकिन उसके कितने सारे इंप्रेशन है हमारे पास, मल्टी इंप्रेशन है, राइट, ठीक है भाई। आराम से गिन लेना कितनी चम्मच बनने वाली है इसके अंदर, ठीक है। ये देखो ये क्या हो गया, सॉलिड ब्लॉक बन गया। बेसिकली आप बोल सकते हो ये इसका कोर बना है या फिर इसका कैविटी बना है, राइट। इसका कोर या फिर कैविटी बना है, ठीक है। एक और एक्सट्रूड कर लेते हैं भाई, यहाँ पर देखो एक और एक्सट्रूड कर लिया। तो ये किसके लिए हम लोगों ने एक्सट्रूड किया है, फॉर the cavity, है ना। नीचे वाला बन गया कोर, ओके। चलिए इसको सब्सट्रैक्ट कर लेते हैं इस बॉडी में से। चलो देखते हैं यहाँ पर क्या हुआ भाई। यहाँ पर हुआ है, ये देखो इसका क्या बन गया, ये कैविटी, देखो जरा ध्यान से, ठीक है, कैविटी और the core. यहाँ पर इसको कर देते हैं पैटर्न, ठीक है, यहाँ पर इसको कर लेते हैं पैटर्न, ठीक है। और इसमें से इसको सब्सट्रैक्ट कर देते हैं क्योंकि वहां पर हमको उसकी वॉल थिकनेस चाहिए। जितनी वॉल थिकनेस कंपोनेंट की रहेगी, for example one M M wall thickness है या फिर one point five wall thickness है, तो उतनी वॉल थिकनेस हमको इंप्रेशन के अंदर लेनी पड़ेगी, तभी तो उसके अंदर मटेरियल भरेगा, राइट। चलिए ये हो गया सब्सट्रैक्ट। चलो सब्सट्रैक्शन में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, ठीक है, तो ये कंप्लीट हो गया सब्सट्रैक्शन, इसका सब्सट्रैक्ट हो गया। यहाँ से मैं एक और स्केच लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं एक और स्केच ले रहा हूँ। तो ये जो मैंने स्केच लिया है ये किसके लिए लिया है मैंने, फीड सिस्टम के लिए। बेसिकली मुझे यहाँ पर एक बनाना है रनर, रनर बनेगा, लेकिन इसके अंदर आप बोल सकते हो कि इसके अंदर हम लोग एक रिंग टाइम का रनर क्रिएट करेंगे, ठीक है, जिसको हम रिंग गेटिंग भी बोल सकते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर जो आपको चार लाइन दिख रही है ना, ये बेसिकली क्या है, इसके एक रनर है, और इस सर्कुलर वाला पोर्शन दिख रहा है वो भी रनर है, रनर से ही है यहाँ पर गेट अटैच रहेगा, ठीक है। चलो देखते हैं भाई, यहाँ से इसको मैं देता हूँ ट्यूब। ट्यूब जो हम लोगों ने दिया है ये डिपेंड करता है कैलकुलेशन के ऊपर। भाई इसका जितना भी आ, आप बोल सकते हो कि कितना इसका वजन है, कितना इसका वेट है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा इसका रनर का डायमीटर, ठीक है, रनर और the length of the runner, clear है। चलो इसको कर देते हैं ओके, ठीक है, यहाँ से इसको कर देते हैं ट्रिम, ठीक है, इसको कर देते हैं ऑफसेट, ठीक है। तो हमारा कोर और कैविटी जो इंपॉर्टेंट चीज थी, कोर और कैविटी यहाँ पर बनके तैयार हो, हो गई है, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ से पैटर्न ज्योमेट्री करते हैं, ठीक है, इसको पैटर्न ज्योमेट्री कर लिया। क्यों पैटर्न ज्योमेट्री क्या कर रहा है, जो गेट हम लोग इसके अंदर बना रहे हैं ना, या फिर आप बोल सकते हो उसको टैप गेट बोल सकते हो, या फिर आप इसको एक तरह से पिन पॉइंट गेट भी बोल सकते हो, लेकिन इसके अंदर आपको टैप गेट बोलना सही रहेगा, ठीक है, क्योंकि पिन पॉइंट गेट रहता है वो सर्कुलर गेट होता है, ठीक है। और यहाँ से इसको कर देते हैं सब्सट्रैक्ट, देखो सब्सट्रैक्ट, ठीक है, ये देखो ये हो गया, ठीक है। यहाँ से इसको मैं जरा हाइड कर लेता हूँ, ये हो गया, ठीक है। यहाँ से हमको फिर से इसको सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा इसके अंदर से भी, देखो ये हो गया सब्सट्रैक्शन, ठीक है। देखो इसके अंदर से हम लोगों ने इसको नहीं लिया है भाई, देखो यहाँ पर आपको फ्लैट सरफेस दिखेगी, ठीक है, फ्लैट सरफेस है तो यहाँ पर आपको दिखेगा इसका इंप्रेशन, ठीक है, गेट का इंप्रेशन इसलिए दिखेगा यहाँ पर क्योंकि हम लोग यहाँ पर मिस अलाइनमेंट नहीं चाहते। अगर मिस अलाइनमेंट होगा तो क्या होगा, है ना, मिस अलाइनमेंट हो जाएगा तो मटेरियल उसके अंदर पहुंचेगा नहीं, देखो, ठीक है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से कुछ पोर्शन है जिसको हम लोगों ने डिलीट कर दिया है, जिसकी हमको रिक्वायरमेंट नहीं है, तो ये इसका कोर और कैविटी बन चुका है, ठीक है। यहाँ पर इसको ले लेते हैं ड्राफ्ट, ठीक है, ड्राफ्ट ले लेते हैं। किसके लिए ड्राफ्ट ले रहे हैं भाई हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर कोर और कैविटी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जब दिखेगा तो यहाँ पर आपको एक इंटरलॉक नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये हम लोग इंटरलॉक देते हैं, किसके लिए देते हैं यहाँ पर, for the proper alignment of the core and cavity. Core और कैविटी के प्रॉपर अलाइनमेंट के लिए हम लोग इंटरलॉक का इस्तेमाल करते हैं। इंटरलॉक आप बोल सकते हो जिस तरह से गाइड प्लेयर और गाइड बुश होता है ना, उसी तरह से इंटरलॉक होता है यहाँ पर, ठीक है। तो भाई ध्यान से देखिएगा, पूरे जब कंप्लीट आप लेक्चर को देखोगे तभी आपको समझ में आएगा कि किस तरह से स्पून के मोल्ड को आपको डिजाइन करना है, ठीक है। उसके लिए कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको कोर्स करना जरूरी है, ठीक है। कोर्स करने के लिए आप नीचे लिंक जो आपको दिख रही है उस पर आप क्लिक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। चलो भाई यहाँ पर देखो, ठीक है, इसको मैं कर देता हूँ यूनाइट, इसके साथ यूनाइट कर दिया और यहाँ पर मैं इसके अंदर ऑफसेट और रेडियस दे देता हूँ। देखो यहाँ पर मैंने इसको रेडियस दे दिया। भाई ये रेडियस मैन्युफैक्चरिंग एस्पेक्ट से बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्या होता है कि जब हम लोग किसी ब्लॉक को वीएमसी पे क्रिएट करते हैं, वीएमसी पे बनाते हैं, तो वहाँ पर हम लोग एंड मिल टूल का और बॉल नॉस टूल का इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ पर वो रेडियस छोड़ता है, तो हमको रेडियस वहाँ पर देना ज़रूरी है। तो मैन्युफैक्चरिंग का नॉलेज होना भी भाई बहुत ज़रूरी है, जो कि मैं डिज़ाइन के कोर्स के दौरान मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है, चलो इसको कर देते हैं यहाँ से सब्सट्रैक्ट। किसमें से सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं भाई, हम लोग दूसरे ब्लॉक में से इसको सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, क्योंकि उसका फीमेल पोर्शन वहाँ पर दिखेगा आपको। ठीक है, ठीक है, ये देखो इसका फीमेल पोर्शन आपको इसमें दिख रहा है। ठीक है, यहाँ पर देखो ये रहा इसका फीमेल पोर्शन, किसका, इंटरलॉक के लिए। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद देखते हैं यहाँ पर, और ध्यान से देखो जरा। ठीक है, ये देखो, ठीक है, ये बन गया। उसके बाद यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ, ठीक है, ओके, ये बना रहे हैं हम लोग गाइड पिलर और the guide bush. Guide pillar guide bush किसके साथ अटैच रहेंगे भाई, ये रहेंगे कैविटी पोर्शन के साथ अटैच। देखो ये रहेंगे, ठीक है, कैविटी पोर्शन के साथ अटैच। यहाँ पर है ना एक आपको थंब रूल बता देता हूँ। यहाँ पर देखो, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो आपको लेंथ दिख रही है ना, ये किसके ऊपर डिपेंड करती है भाई, कंपोनेंट की हाइट के ऊपर। कंपोनेंट की हाइट से ये ज़्यादा होना चाहिए। कंपोनेंट की हाइट से क्यों ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि पहले गाइड पिलर गाइड बुश के अंदर एंटर करेगा तभी तो इंप्रेशन अलाइन होगा सही से। अगर अलाइन अगर पहले एक दूसरे के अंदर, फॉर एग्जांपल कोर और कैविटी अगर एक दूसरे के अंदर एंटर कर जाएंगे तो गाइड पिलर गाइड बुश का तो वहाँ पर कोई मतलब ही नहीं है, राइट। तो यहाँ पर इसकी लेंथ इससे ज़्यादा होना चाहिए, किससे, कंपोनेंट की हाइट से। ठीक है, चलो यहाँ पर मैं इसको, ठीक है, तो ये हमारे पास चार पिलर हो गए। ओके, इसको मैं फिर से एक्सट्रूड कर देता हूँ। देखो तो ये वाला पोर्शन क्या हुआ हमारा, बुश वाला पोर्शन। ठीक है, ये हो बुश वाला पोर्शन किसके साथ कनेक्टेड रहेगा, ये हमारा कोर प्लेट के साथ। ठीक है, तो भाई ये वाली जो कोर और कैविटी हम लोग क्रिएट कर रहे हैं या फिर ये मोल्ड जो क्रिएट कर रहे हैं ना, ये सॉलिड प्लेट में है, इसके लिए हम लोग इंसर्ट बनाने की हमको आवश्यकता नहीं है। ठीक है, क्योंकि इसके अंदर कोई ऐसा छोटा पोर्शन नहीं है जिसके अंदर हमको इंसर्ट लगाना पड़े और जो कि ऑपरेशन के दौरान टूट जाए या फिर ब्रेक हो जाए, राइट। चलो यहाँ से इसको कर देते हैं यूनाइट। तो चारों ये जो पोर्शन रहेंगे, ये जो रहेंगे, इसको हमको यूनाइट करना पड़ेगा। ठीक है, गाइड पिलर का जो डायमीटर है भाई वो कैलकुलेशन से निकलता है। ठीक है, ऐसा नहीं है मन से आप कैलकुलेशन कर लोगे, मन से नहीं, हम लोग नहीं दे सकते कोई भी चीज़ को। ठीक है, उसके लिए हमको कैलकुलेशन जरूरी है। क्लियर है। अब देखो यहाँ पर ये जो आपको पोर्शन दिख रहा है ना, यहाँ पर मैंने चार पॉइंट बनाए हैं। किसके लिए चार पॉइंट बनाए हैं, इसको मैं पहले हाइड कर देता हूँ। यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने इसको हाइड कर दिया, ये हाइड कर दिया। ठीक है, अब जब मैं इसको आपको थोड़ा सा वायर फ्रेम में दिखाता हूँ। ठीक है भाई, देखो वायर फ्रेम में आपको ये दिख रहा है। ठीक है, ये वायर फ्रेम में, वायर फ्रेम में आप देखोगे तो ये वाला जो आपको गाइड पिलर दिख रहा है ना, बेसिकली ये इसके अंदर ही है। ये इसके अंदर मैंने क्या है फिट करा है, प्रेस फिट करा है आप बोल सकते हो। ठीक है, तो इसको मैं क्या करूंगा, बोल्ट करूंगा। ठीक है, ऊपर से क्या करूंगा, इसको बोल्ट करूंगा। तो देखो यहाँ पर इसकी कर देते हैं बोल्टिंग।
ठीक है, ये देखो, इसको फिर से वायर फ्रेम में देखेंगे तो आपको थोड़ा सा सही से नजर आएगा। ठीक है, दिख रहा है, क्लियर है। ठीक है, यहाँ पर इसको कर देते हैं भाई, चलो ये हो गया। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर फिर से एक स्केच कर देते हैं भाई, ये एक स्केच कर दिया। ये स्केच हम लोग किस लिए कर रहे हैं, for the sprue bush, for the sprue bush. भाई स्प्रू बुश का कोई भी डायमीटर स्पेसिफिक नहीं होता, मतलब कोई विशिष्ट नहीं है कि आपको यहाँ पर स्प्रू बुश का डायमीटर इतना ही लेना है, कोई थंब रूल नहीं है। बेसिकली वो डिपेंड करता है कि कम, हमारा कम मोल्ड की कैविटी और मोल्ड का कोर कितना बड़ा है, तो इसके ऊपर डिपेंड करता है भाई यहाँ पर आपका स्प्रू बुश का जो एंड पॉइंट है वो आना चाहिए, है कि नहीं। चलो ठीक है, इसको कर दिया मैंने ओके। ठीक है, यहाँ से कर दिया मैंने इसको सब्सट्रैक्ट। ठीक है, इस एक और स्केच ले लेते हैं भाई, ये रहा। ये स्केच जो हम लोग ले रहे हैं ये किस लिए ले रहे हैं, ये वाला स्केच इसलिए ले रहे हैं क्योंकि देखो मान के चलो ये हमारा स्क्रू वाला पोर्शन है, तो इसको हम लोग लॉक कर रहे हैं, ये वाले पोर्शन को हम लोग लॉक कर रहे हैं क्योंकि अगर मान के चलो ऑपरेशन के दौरान इसके ऊपर इतने टनेज का फोर्स लग रहा है, तो अगर ये रोटेट हो जाए, ये अपने एक्सेस पे अगर कुछ एंगल पे अगर घूम जाए, रोटेट हो जाए, तो क्या होगा, तो क्या होगा कि इसका जो रनर होगा उसका मिस अलाइनमेंट होगा, और मिस अलाइनमेंट होगा तो इसका वॉल्यूम कम हो जाएगा, वॉल्यूम कम होगा तो इसके अंदर मटेरियल नहीं भर पाएगा, राइट। तो वॉल्यूम कम नहीं होना चाहिए, that's why हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एक लॉक लगा रहे हैं। ठीक है, चलो भाई स्प्लिट कर देते हैं और जो कटा हुआ पोर्शन है इसको यूनाइट कर देते हैं। यहाँ से जब मैं इसको हाइड करूंगा ना, देखो आपको किस तरह से दिखेगा ये। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद चलो देखते हैं यहाँ पर और क्या है चीज़ें इसके अंदर। एक्सट्रूड, यहाँ पर इसको चैम्फर दे दो भाई, हर जगह चैम्फर दे दीजिएगा। ठीक है, ये देखो ये हो गया। उसके बाद इसको मैं कर देता हूँ सब्सट्रैक्ट। ठीक है, सब्सट्रैक्ट ये कर दिया मैंने, ओके। ठीक है, ठीक है, ये हो गया। चलो कंट्रोल एच करके मैं इसको जरा देखूँ एक बार किस तरह से हमारा ये बन चुका है अभी तक। ये देखो, ठीक है, ये क्या बन गया हमारा core and the cavity with the sprue bush, with the sprue bush. ठीक है, इसके अंदर और भी एलिमेंट है जिसको आप मोल्ड बेस बोलते हो, तो इसके बाद आपको इसके अंदर मोल्ड बेस लगाना है। ठीक है, इसके अंदर आपको मोल्ड बेस को लगाना है। ठीक है, यहाँ पर इसमें से इसको सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, किसके लिए, नोजल के डायमीटर के लिए। ये देखो यहाँ पर नोजल वाला पोर्शन आएगा, राइट। चलो इसको कर देते हैं मैं करंट फीचर। ये क्या है भाई, ये है रजिस्टर रिंग और लोकेटिंग रिंग। ठीक है, तो इस मोल्ड में आपको सभी चीज़ें पता चलेंगी भाई कि मोल्ड बेस की कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, कौन-कौन से उसके एलिमेंट्स होते हैं। सबके मटेरियल भी अलग-अलग होते हैं, जरूरी नहीं सबके मटेरियल एक हों। Depending upon the life of the mould, वो डिपेंड करता है उसकी लाइफ हम लोग कितनी चाहते हैं भाई, कितने शॉट उसके अंदर से निकालने वाले हैं, कितने चम्मच आपको चाहिए, कितने कंपोनेंट आपको चाहिए, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है ना, राइट। चलो ठीक है, ये क्या हो गया हमारा स्पेसर ब्लॉक। ठीक है, स्पेसर ब्लॉक बेसिकली क्या करता है, एक स्पेस प्रोवाइड कराता है किसको, इजेक्टर प्लेट और इजेक्टर बैक प्लेट को। ओके, चलो यहाँ पर मैं कर देता हूँ इसको मैक करंट फीचर। ये हो गया हमारा बॉटम प्लेट। ठीक है, इसको कर दिया ओके। ठीक है, दो प्लेट ले लेते हैं यहाँ पर, ये ये हमारे पास इजेक्टर प्लेट और इजेक्टर बैक प्लेट। ठीक है, इससे क्या कनेक्टेड रहेगी, इससे हमारी इजेक्टर पिन कनेक्टेड रहेगी। ठीक है, चलो भाई ठीक है, इजेक्टर पिन। तो यहाँ से मैं इस इसको हटा देता हूँ एक बार, ठीक है, ये हटा देते हैं, ये हटा दिया। देखो इजेक्टर पिन कनेक्टेड रहेगी, ठीक है, और हमारा ये स्क्रू का एंड भी कनेक्टेड रहेगा, ठीक है। चलो इसको कर देते हैं रिप्लेस, यहाँ से कर दिया मैंने इसको रिप्लेस, ये देखो रिप्लेस। तो ये देखो ये वाला पोर्शन कनेक्टेड है इसका, तो ये इसको क्या करेगा, कंपोनेंट को इजेक्ट करने का काम करेगा, मतलब चम्मच को इजेक्ट करने का काम करेगा, ठीक है। यहाँ से कर देते हैं इसको, देखो, ठीक है, ठीक है। रजिस्टरिंग जरा हटा दूं मैं एक बार, चलो रजिस्टरिंग हटा देते हैं भाई, ठीक है। अभी दिख रहा है नहीं, अब दिख रहा है, राइट, ये देखो, ठीक है। यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ सब्सट्रैक्ट, क्योंकि हमको इसको क्या प्लेट में से, कोर में से और कोर बैक प्लेट में से सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, तभी तो वो पीछे जाएगा भाई, नहीं तो जाएगा कैसे उसमें, ठीक है। चलो यहाँ पर ये हो गया, ठीक है, ये हो गया, यहाँ पर पिन बन गई। और जो सबसे सेंटर में जो आपको दिख रहा है ना ये वाला पोर्शन, ये ये जो आपको दिख रहा है ये क्या है हमारा, चलो आपको थोड़ा सा डिटेल में इसको दिखाता हूँ। देखो ये देखो, ठीक है, ये क्या है हमारा, ये है भाई स्क्रू पुलर। स्क्रू पुलर किस काम आता है, स्क्रू पुलर जो भी कंपोनेंट है, कंपोनेंट को फीड सिस्टम के साथ कोर साइड में खींचने का काम आता है, वो उसको पुल करके रखता है, राइट। अगर कंपोनेंट अगर कैविटी के साथ चिपक जाएगा तो हम लोग इजेक्ट किसको करेंगे, ऑटोमेटिक इजेक्शन नहीं हो पाएगा ना, that's why हम लोग इस स्क्रू पुलर को यहाँ पर डिजाइन करते हैं, ठीक है। चलो भाई यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ चैम्फर, ओके, यहाँ से मैंने इसको कर दिया, ओके। चलो ये हो गया। ये वाला पोर्शन क्या है भाई, ये है हमारा रेस्ट बटन, ठीक है। तो यहाँ पर रेस्ट बटन मतलब बेसिकली इजेक्टर प्लेट और इजेक्टर बैक प्लेट को ये रेस्ट प्रोवाइड कराता है, ठीक है। चलो यहाँ से कर देता हूँ इसको बोल्टिंग, बोल्टिंग इसके अंदर होगा ये, देखो फिर से मैं वायर फ्रेम में बताऊंगा तो इसके अंदर ये बोल्टिंग, क्योंकि ejector plate ejector back plate के साथ कनेक्टेड रहेगी ना भाई, है ना, कनेक्टेड रहेगी तभी तो काम करेगा वो, कनेक्टेड नहीं रहेगी तो काम कैसे करेगा, है ना। यहाँ से मैंने इसको कर दिया, जो भी रिक्वायर्ड ऑपरेशन है वो चीज़ हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद लास्ट में हमारा मोल्ड पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब मैं कंट्रोल शिफ्ट you करके देखता हूँ, देखो हमारा मोल्ड कंप्लीट है। तो ये हमारा क्या है, स्पून का मोल्ड है, स्पून का मोल्ड है, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये ये क्या है, यहाँ पर क्या है भाई, ये है रिटर्न पिन, ठीक है। ये क्या है, रिटर्न पिन। रिटर्न पिन क्या काम करती है, इजेक्टर प्लेट और इजेक्टर बैक प्लेट को फिर से अपनी होम पोजीशन पे लेके आती है, ठीक है। इजेक्टर प्लेट और इजेक्टर बैक प्लेट को फिर से अपनी होम पोजीशन पे लेके आती है, राइट। चलो यहाँ से जरा लेयर में चले जाते हैं भाई, इसको जरा हटा देते हैं तो स्केच वाले पोर्शन पूरे चले जाएंगे तो आपको सॉलिड वाला पोर्शन दिखेगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, गाइड पिलर और द गाइड बुश, इसको यहाँ से मैं हटा देता हूँ। तो इसके अंदर से मैंने अभी इसको सब्सट्रैक्ट नहीं किया है तो ये आपको सॉलिड दिख रहा है, जबकि इसके अंदर होल रहेगा, है ना, इसके अंदर क्या रहेगा, होल रहेगा। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं आपको फिक्स्ड हाफ और द मूविंग हाफ को बताता हूँ, ठीक है। चलो ठीक है, वन और ये, ठीक है, ये क्या है हमारा भाई कंपोनेंट है, ठीक है। इसके साथ ये सभी कंपोनेंट को क्या कर लेते हैं भाई, मल्टी कैविटी कंपोनेंट है, ठीक है, तो सभी को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर इसको कर देते हैं पचास एंड क्लिक ओके, ठीक है। तो इसमें इस तरह से ये बाहर निकल के तैयार हो जाएगा, क्योंकि क्या है हमारा स्पून का मोल्ड, ठीक है। तो ये हमारा है मूविंग हाफ, ठीक है। मूविंग हाफ जिस साइड कोर रहेगा वो रहेगा हमारा मूविंग हाफ, और इधर आपको दिख रहा है फिक्स्ड हाफ। फिक्स्ड हाफ में आपका कौन सा पोर्शन है, देखो कैविटी वाला पोर्शन है, ठीक है। तो ये आपका मोल्ड बनके तैयार हो गया। इसके अंदर और भी कुछ बेसिक बेसिक एलिमेंट लगते हैं, जैसे कि वियर प्लेट लगती है और भी कुछ छोटे छोटे पार्ट्स लगते हैं, ठीक है। तो अभी लेकिन आपको बेसिक समझ में आएगा कि किस तरह से इसका मोल्ड क्रिएट होता है, किस तरह से स्पून के मोल्ड को हम लोग क्रिएट करते हैं। भाई इस मोल्ड को अगर आपको बाय करना है तो भाई जैसे मैंने आपको बताया था कि आप इसको बाय कर सकते हो three D CAD shop for industry पे जाइएगा, एजुकेशन वुड डॉट कॉम पे या फिर TechDesign Study डॉट कॉम पे, ठीक है। यहाँ पर आप इसके मोल्ड को डिजाइन ले, ले सकते हो, बाय कर सकते हो। डस्टर, स्पून, फ्लिप फ्लॉप, कैप और एक ट्रे और सोप केस और द फैन, ठीक है। अभी ये अवेलेबल हैं और धीरे धीरे सभी इसके अंदर आने वाले हैं, बहुत सारे मोल्ड इसके अंदर आने वाले हैं। और अगर आपको Plastic Mold Design का कोर्स करना है भाई, ठीक है, तो यहाँ पर आप Plastic Mold Design का कोर्स कर सकते हो, जो कि नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट तारीख से स्टार्ट हो रहा है, जो कि लाइव कोर्स है। तो लाइव कोर्स ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कर सकते हो, और रिकॉर्डेड सेशन अगर आपको लेना है वन टाइम, ठीक है, तो वो भी आप प्रोवाइड ले सकते हो, राइट, ठीक है। यहाँ पर एक और चीज़ बता दूं, अगर कोई फॉर एग्जांपल इंडस्ट्री से रिलेटेड है और किसी को अगर इंडस्ट्री का काम करवाना है, कोई प्रोजेक्ट बेस के ऊपर काम करवाना चाहता है, तो वो करवा सकता है भाई। Get a quote for a new design work, यहाँ पर एक बटन है, इस पर आप क्लिक करोगे तो आपको कोटेशन, कोटेशन के लिए एक फॉर्म मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप इसको फिल करके जब आप सेंड करोगे, ठीक है, जो भी आपका कंपोनेंट है या फिर आपका जो भी जेपीजी फाइल है, ठीक है, जो भी फोटो है, जो भी आइडिया है, यहाँ पर आप इसको चूज करके इसकी फाइल आप इसमें अपलोड कर सकते हो, यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है, अपनी डिटेल के साथ, ठीक है। न्यू प्रोडक्ट डिज़ाइन का वर्क करवाना है या फिर Plastic Mold Design का काम करवाना है, एचपीडीसी का काम करवाना है या फिर sheet Metal का काम करवाना है, राइट। होम पे जाके देखते हैं भाई, होम पे आपको सभी कोर्सेस मिल जाएंगे, ठीक है। अभी mold design है और एनएक्स यूनिग्राफिक्स कैड प्रोग्राम है, प्रेस टूल का बहुत जल्दी मैं आपके सामने लेने लेके आने वाला हूँ, और भी कुछ कोर्सेस हैं जो बहुत जल्दी आने वाले हैं, ठीक है। तो अभी Plastic Mold Design और एनएक्स यूनिग्राफिक्स का कोड अभी कोर्स लाइव अवेलेबल है, ठीक है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। ये लेक्चर अगर आपको हमारा पसंद आया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को शेयर कर सकते हो, ओके। अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए दोस्तों बाय।